नमस्कार, आप सभी का स्वागत हमारे खास कार्यक्रम खेत खलिहान में। मैं हूं मुकुल शर्मा। खेत खलिहान में हर रोज आपके लिए अलग अलग विषय लेकर हम आते हैं और आज के कार्यक्रम के विषयों की बात की जाए, आज हम आपको जानकारी देंगे मुर्गी पालन के बारे में, कैसे आप इनकी शुरुआत कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की। मुर्गी पालन काफ़ी फ़ायदे का सौदा साबित होता है मुर्गी पालकों के लिए और इसको कैसे इसकी शुरुआत कर सकते हैं, क्या इसके फ़ायदे हैं, ये जानने के लिए हम पहुंचे हुए हैं केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर एस के भांजा। डॉक्टर भांजा, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपसे हम जानना चाहेंगे कि आखिर इसमें क्या फ़ायदे हैं, हमारे जो किसान हैं वो मुर्गी पालन क्यों करें, यानी इसके क्या फ़ायदे हैं?
देखिए, मुर्गी पालन में भारत में काफ़ी संभावनाएं हैं। हमारे यहाँ जो अंडे का उत्पादन है ये विश्व के स्तर के आप देखें तो ये तीसरे स्थान में आता है भारत। और हमारा प्रति व्यक्ति जो उत्पादन है अभी सिर्फ इकसठ अंडे प्रति व्यक्ति को मिलता है, जबकि आईसीएमआर ने उनके हिसाब से हमें 180 अंडा प्रति व्यक्ति मिलना चाहिए, जबकि हमारे पास सिर्फ इकसठ अंडे उत्पादन हो रही है। तो हमारे पास काफ़ी संभावनाएं हैं, हम इस प्रोडक्शन को तिगुना कर सकते हैं। और ये जो प्रोडक्शन हमारा आ रहा है मुख्य तरह से 70% ऑर्गेनाइज सेक्टर से और 30% अनऑर्गेनाइज सेक्टर से आते हैं।
जी।
लेकिन हमारा जो किसान है उनको और उत्पादन बढ़ाने की आवश्यकता है, जिससे कि पूरे प्रोडक्शन जो हमारा अनऑर्गेनाइज सेक्टर का जो 30% है वो और बढ़े।
जी बिल्कुल। इसके साथ साथ आपसे हम जानना चाहेंगे मुर्गी पालन की शुरुआत हमारे जो किसान भाई हैं वो कैसे कर सकते हैं?
देखिए, मुर्गी पालन में लागत जो है एक मुर्गी के हिसाब से दो सौ रुपया लागत आते हैं। शुरू से जैसे आप एक दिन के चूजे हैचरी से लेते हैं और उनको बीस हफ्ते तक पहले पालेंगे, जिसके बाद ये अंडे देने लायक बनेंगे। तब तक जो उनका खर्चा है करीब दो सौ रुपया प्रति मुर्गी के हिसाब से खर्चा आता है। और उसके बाद आप उनको कहीं रखते हैं, उनके रखने का जो तरीका है आप बिछावन के ऊपर भी रख सकते हैं या पिंजरे में भी रख सकते हैं। जो बिछावन के ऊपर रखेंगे तो प्रति मुर्गी के जो लागत आएगा चार सौ रुपया प्रति मुर्गी, और जो आप पिंजरे में पालेंगे तो इनकी लागत करीब करीब छः सौ रुपया प्रति मुर्गी की लागत आती है। तो ये किसान भाइयों को पहले ये लागत को आपको देखना होगा, जब मेरे पास कितने है लागत तो मैं कितने मुर्गी इकट्ठा पाल सकता हूँ, दो हज़ार, चार हज़ार। लेकिन जो कमर्शियल मुर्गी पालक है वो दस हज़ार से ऊपर को पालते हैं और छोटे किसान एक से दो हज़ार तक मुर्गी पाल आसानी से पाल सकते हैं।
बिल्कुल, प्रजातियां जो हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती हैं, इसलिए हम चाहेंगे आप हमारे दर्शकों को बताएं कौन सी उन्नत प्रजातियां हैं जिनका चयन करके हमारे किसान मुर्गी पालन से और ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं।
देखिए, प्रजातियों में बहुत सारे है, चार प्रजाति मुख्य है।
Babcock, Hyline, Bovans and Lohmann, ये चार जो प्रजातियां हैं इसमें बैबकॉक करीब करीब अस्सी से पचासी प्रतिशत हमारे भारत में इस बैबकॉक ही प्रजाति पाई जाती है। इसके अलावा हमारे संस्थान में भी दो तीन प्रजातियां डेवलप किए हैं, विकसित किए हैं। इसमें वाइट लेघर एक प्रजाति है जिसको केरीप्रिया हम कहते हैं। वो इसके जो उत्पादन क्षमता है 300 अंडे प्रति वर्ष वो देती है अंडे 20 हफ्ते से बहत्तर हफ्ते के दौरान। एक और प्रजाति है जो रोड आइलैंड रेड कहलाती है, इसमें करीब करीब 245 अंडे प्रति वर्ष 20 से बहत्तर हफ्ते के दौरान। और एक प्रजाति हमने विकसित की है केरी देवेंद्र, जो डुअल पर्पस है, गांव के किसान इसको आसानी से पाल सकते हैं। इनमें मांस के लिए भी पाला जा पाली जा सकती है या अंडे के लिए। और इनके अंडे का जो क्षमता है करीब करीब 220 अंडे प्रति वर्ष या 20 से बहत्तर हफ्ते दौरान। तो इस तरीके से जो प्रजातियां हमने विकसित की हैं बहुत बढ़िया है। इनके चूज़ों की प्रबंध हमारे यहाँ से आप इनको ले सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं एक दिन के चूजे, और फिर आप आसानी से इनको पाल सकते हैं।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने बताया कौन सी उन्नत प्रजातियां हैं, लेकिन इनकी उपलब्धता जो है वो कहाँ से हो सकेगी, कहाँ से जो मुर्गी पालन की शुरुआत करना चाहते हैं उनको इसकी जानकारी मिल सकेगी?
हमारे संस्थान में सात दिवसीय ट्रेनिंग प्रोग्राम भी चलते हैं या चौदह दिवसीय ट्रेनिंग प्रोग्राम चलते हैं, जो कि आपकी मुर्गी पालन के बारे में या आपके अंडे देने वाली मुर्गियों के बारे में बताया जाता है। तो इस तरीके से आप प्रशिक्षण ले सकते हैं। एक बार आपने प्रशिक्षण ले लिया, उस प्रशिक्षण के बाद आप आसानी से ये काम शुरू कर सकते हैं।
जी।
जैसे मैंने बताया, जो अंडे देने वाली मुर्गियों को चूजों से हम शुरू करते हैं, फिर उनको अठारह हफ्ते या बीस हफ्ते तक पालते हैं, फिर इसके बाद वो अंडे देने लायक बनते हैं। तो इनके जो प्रबंध के व्यवस्था है, अलग अलग समय में अलग अलग तरीके के प्रबंध होते हैं। शुरू के जो छः हफ्ते होते हैं, जिस दौरान उनको गर्मी की आवश्यकता होती है, तो आप एक इंफ्रारेड बल्ब जला के ये आसानी से मिल जाते हैं। ये बल्ब ढाई सौ वाट के बल्ब होते हैं, फिलिप्स कंपनी के भी है और दूसरे कंपनी के भी है। तो ये एक बल्ब के नीचे आप करीब करीब पाँच सौ चूजे छोड़ सकते हैं और दो से तीन हफ्ते तक उनको इस तरीके से गर्मी दिया जाता है और इसके बाद फिर हम उनको थोड़ी सी गर्मी कम कर सकते हैं। तो ये चूज़ों की जो प्रबंध है, इसके बाद छः हफ्ते के बाद उनको ग्रोयर स्टेज में जो पहुंचते हैं, उन दौरान उनको थोड़ा खान पान का व्यवस्था आपको देखना पड़ेगा। ज़्यादा उनको दाना नहीं देना है, ज़्यादा लाइट भी नहीं देनी है, और ये ज़्यादा देंगे तो फिर उनके शरीर में वसा या चर्बी का मात्रा बढ़ जाते हैं, तो फिर अंडे देने लायक नहीं बनते हैं। तो इसीलिए जो इनका ग्रोयर स्टेज में जो उनका देखभाल है, ये करीब करीब बारह से चौदह हफ्ते तक आपको देखभाल करनी पड़ेगी। इसी दौरान उनके चोंच को भी काटना पड़ता है या और बाकी कृमि रहित दवाई भी इनके पिलाने पड़ते हैं, जिससे आगे जाके ये अंडे देने लायक बन जाते हैं।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, इसके साथ साथ हम जानना चाहेंगे क्या जो मुर्गी पालन करते हैं हमारे किसान, वहाँ आवास प्रबंधन कितना महत्वपूर्ण है? क्योंकि हम देखते हैं जो किसान हैं वो खुले में भी मुर्गी पालते हैं, कितना सही है ये?
अब खुले में जब किसान खुले में पालते हैं तो इसको हम सेमी इंटेंसिव सिस्टम कहते हैं, लेकिन सेमी इंटेंसिव सिस्टम में उनके जो प्रोडक्शन परफॉर्मेंस है या इनका जो क्षमता है वो कम हो जाता है। तो आपको जब इंटेंसिव सिस्टम में आप पालेंगे तो थोड़ी सी छोटे से एरिया में आप बहुत सारी मुर्गी पाल पाएंगे या उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो इसलिए जो इनके आवास के बारे में थोड़ी सी बता दूं, जो शुरू शुरू में जैसे छोटे चूजे होते हैं छः हफ्ते तक, जैसा मैंने कहा, उनको आप छोटे से कमरे में उनको ब्रूडिंग कर सकते हैं। जो कमरा चारों तरफ से बंद होना चाहिए, उसमें ज़्यादा हवा नहीं आनी चाहिए बाहर से, जिससे कि आपका ठंडा हो जाएगा। तो ये आप ब्रूडिंग के दौरान आप एक छोटे से कमरे में कर सकते हैं। इसके बाद इनको ग्रोयर स्टेज में आप उनको दूसरे कमरे में डालिए, जहाँ पे उनको प्रति मुर्गी एक से डेढ़ वर्ग फीट ज़मीन की आवश्यकता होगी। तो आपके पास एक हज़ार मुर्गी है तो हज़ार से पंद्रह सौ स्क्वायर फीट के एरिया में एक छोटा सा आवास बना के अब उसमें उनको पाल सकते हैं। फिर उसी कमरे में आप आगे की भी मुर्गियाँ, लेकिन उनकी संख्या थोड़ी सी कम करनी पड़ेंगे। जैसे आपने पंद्रह सौ मुर्गी पाल ले तो उसमें से करीब करीब दो तीन सौ जो अच्छे अंडे देने वाली मुर्गियाँ हैं उनको रख के बाकी को आप निकाल के उन्हीं उन्हीं पे पाल सकते हैं। उसी कमरे में आप पाल सकते हैं, अंडे पूरे एक साल तक पाल सकते हैं। लेकिन आपके जो बिछावन है, जो आपने लकड़ी के बुरादे को इस्तेमाल कर सकते हैं या धान की भूसी को इस्तेमाल कर सकते हैं, उनके देखभाल की बहुत ज़रूरत है। आप जब बिछावन के ऊपर डालेंगे तो वो गीला होने का खतरा रहता है, और जब गीला हो जाता है बिछावन फिर उसमें एमोनिया प्रोडक्शन बढ़ता है, जो कि आदमी के लिए भी हानिकारक है, जो आदमी काम कर रहे हैं, या पक्षियों के लिए भी हानिकारक है। और बिछावन में इस तरीके से गीलापन हो जाए तो फिर उस पुराने बिछावन को निकाल के कोई उसी में नया बिछावन डाल दीजिए, जिससे कि ये हमेशा साफ रहे और सूखा रहे। ये थोड़ी सी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। और इसमें एक चीज़ आप कर सकते हैं, जब आप ज़मीन के ऊपर अंडे देने वाली मुर्गियों को पाल रहे हैं तो एक अंडे देने वाले बक्स जिसके अंदर मुर्गियां जाके अंडे देती है वो आप रख लीजिए।
जी।
हर करीब करीब दस मुर्गियों के लिए एक अंडे देने वाली बॉक्स की आवश्यकता होगी, जिससे क्या है अंडे देते टाइम इनको डिस्टर्ब ना की हो, तो इसलिए ये अंडे देने वाले बॉक्स के अंदर ही जाके अंडे देते हैं। इससे आपका अंडे कलेक्शन में भी आसानी रहेगा, एक ही इकट्ठा आपके अंडे एक, एक जगह मिल जाएंगे और उसमें टूटने का खतरा भी कम रहता है। तो इस तरीके से आप बिछावन के ऊपर पाल सकते हैं।
डॉक्टर साहब, ये तो बात हुई आवास प्रबंधन की, लेकिन अगर हम बात करते हैं दाने की, आहार की, तो किस तरीके से जो हमारे मुर्गी पालक हैं उनको दाना तैयार करना चाहिए और उसकी मात्रा क्या रखनी चाहिए?
देखिए, अंडे देने वाली मुर्गियों के दाना, चूजों के दाना और उनके ग्रोयर स्टेज में जो दाने के, वो तीन तरह के जो दाने का अलग अलग किस्म के दाने होते हैं, तो वो दाना आप ज़रूर खिलाइए। ऐसे नहीं है जो हमने अंडे देने वाली मुर्गियों को दाना के बजाय आपने ग्रोयर दाना खिला दिए। अंडे देने वाले की मुर्गियों के ख़ास तौर पर उनके प्रोटीन के मात्रा, उनके ऊर्जा के मात्रा, ये बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है। करीब करीब सत्रह प्रतिशत प्रोटीन की मात्रा होनी चाहिए और करीब करीब छब्बीस से सत्ताईस किलो कैलोरी ऊर्जा होनी चाहिए। इसके अलावा एक और मात्रा जो कैल्शियम की मात्रा, ये बहुत ज़रूरी है। आप कैल्शियम की मात्रा सही ढंग से नहीं रखेंगे, तीन से चार प्रतिशत आपके जो अंडे के छिलके बहुत पतले होंगे। ख़ास तरीके गर्मियों में इस तरीके से परेशानी आती है, जब मुर्गी दाना कम खाती है तो उनके जो कैल्शियम की मात्रा पूरी नहीं हो पाती है। तो गर्मियों में आपको देखे होंगे अंडे बहुत पतले छिलके वाले अंडे मिलते हैं, तो ये आपको ध्यान देने योग्य है। गर्मियों में ये थोड़ी खास सावधानी बरतनी पड़ेगी।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, एक और सवाल यहाँ आपसे जानना चाहेंगे। माना जाता है कि उद्देश्य जो है वो हमारा बिल्कुल साफ होना चाहिए, क्योंकि जो मुर्गी पालन है वो अंडे उत्पादन के लिए भी होता है और मांस उत्पादन के लिए भी किया जाता है। किस तरह से ये अलग है और किसानों को इस बात का ख्याल रखना चाहिए?
अब देखिए, मैं इनको एक तरीके से समझाऊंगा आपको। जो अंडे देने वाली मुर्गियां हैं वो करीब करीब छः हफ्ते में या पाँच हफ्ते में तैयार हो जाती है, तो आपका जो लागत है उसका जो रिटर्न आपका बहुत जल्दी मिल जाता है। लेकिन अंडे देने वाली मुर्गियों में बीस हफ्ते में ये अंडे देने लायक बनती है, फिर आपका ये प्रोडक्शन शुरू होता है। तो बीस हफ्ते तक का आपका जो लागत है करीब करीब दो सौ रुपया प्रति मुर्गी का लागत है, वो आपका एक्स्ट्रा है। इसके बाद फिर प्रतिदिन करीब करीब ढाई रुपये का लागत आता है। लेकिन जो ब्रॉयलर आप पालेंगे तो ब्रॉयलर में क्या है, छः हफ्ते के बाद आपके रिटर्न आना शुरू हो जाता है।
जी।
लेकिन कुछ इस तरीके से तथ्य है, थोड़ी सी बीमारियाँ जो कि ब्रॉयलर में ज़्यादा होते हैं, तो लेयर में कम होते हैं, तो इस तरीके से आप रिस्क फैक्टर साथ में लेते हैं तो फिर मैं ये कहूँगा जो मुर्गी पालन है वो बढ़िया है ब्रॉयलर पालन से।
जी बिल्कुल डॉक्टर भांजा, जैसे आपने कहा कि जो मुर्गी पालन है वो हमारे किसानों के लिए लाभ का सौदा साबित हो सकता है, लेकिन इससे कैसे और लाभ कमा सकते हैं और प्रसंस्करण जो है वो भी मुर्गी पालन से जुड़ा हुआ है। तमाम जानकारी आपको ज़रूर देंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। आप देखते रहिए खेत खलिहान।
मंडियों का हाल, कमोडिटी की चाल, किसके गिरे भाव, किसने दिखाए ताव, सब कुछ जानकारों के साथ सिर्फ मंडी खबर में। सोमवार से शनिवार सुबह आठ बजे और दस बजे DD Kisan पर।
तो ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत खेत खलिहान में। लगातार आज आपको हम जानकारी दे रहे हैं मुर्गी पालन की शुरुआत आप कैसे कर सकते हैं और कितना फ़ायदा इसमें छिपा हुआ है। डॉक्टर भांजा, अभी आपने हमें बताया था कि किस तरीके से हमारे किसान ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। उद्देश्य जो है हमारे किसानों का वो साफ होना चाहिए कि आप अंडा उत्पादन के लिए मुर्गी पालन कर रहे हैं या मांस उत्पादन के लिए। लेकिन यहाँ आपसे हम जानना चाहेंगे, क्योंकि हमारे किसान कुछ भी करते हैं या कुछ भी अगर हम किसी भी चीज़ की यहाँ बात करते हैं, वहाँ थोड़ा सा डर रहता है हमारे किसानों को कोई रोग या बीमारी ना हो जाए मुर्गी पालन से। वो हम जानना चाहेंगे किस तरह के रोग और जो बीमारी है वो मुर्गी पालन में देखने होते हैं।
बीमारी के जो खतरा है ये आपके प्रबंधन के ऊपर निर्भर करता है। आपके प्रबंधन कैसा है, आपके प्रबंधन सही है तो फिर बीमारी है भी तो इतना आपके नुकसान नहीं होंगे। आप देखिए तीन चार तरीके की बीमारियां हैं जो ज़्यादातर मुर्गियों में पाई जाती है। एक तो है रानीखेत की डिजीज़ है, दूसरा है एक इन्फेक्शियस बर्सल डिजीज़ है और एक मेरेक्स डिजीज़। कभी-कभी फाउल पॉक्स बीमारी है, कभी खतरा रहता है। और आज आजकल जो बीमारी एक आता है जैसे आप कहते हैं एवियन इन्फ्लुएंजा बीमारी पाई जाती है। और जो रानीखेत की डिजीज़ है उसके लिए आपके टीके का प्रबंधन है, या बरसाल डिजीज़ आप ले लीजिए उनके भी टीके हैं और मेरेक्स डिजीज़ के भी, सभी के टीके प्रबंध है। अब टीके आप सही टाइम से लगाएंगे तो फिर आपके फार्म में कभी बीमारी नहीं आएगी। किसान भाइयों को ये मेरा निवेदन है, आप जब भी मुर्गी पालन करते हैं तो उनके जो शेड्यूल के हिसाब से जब भी उनको वैक्सीन कराना है वो वैक्सीन का ज़रूर कराइए। आपके फार्म में बीमारी हो या ना हो, आप वैक्सीन ज़रूर कराइए। वैक्सीन नहीं कराएंगे तो फिर आप कभी भी आपका फार्म में बीमारी आ सकती
बिल्कुल, टीकाकरण का आपने जिक्र किया, जानना चाहेंगे कौन-कौन से टीके और कब, यानी हमारे जो मुर्गे मुर्गी की अवस्था है कितना उनको अंतराल रखना होगा उसमें, और खासतौर से चूज़ों के लिए भी कब कब उन्हें टीके लगवाने चाहिए?
है। देखिए, जो एक दिन के चूजे हैचरी से जो लिया मिल, मिलता है तो वहाँ पे दो टीके वो करा के देते हैं, एक है मारेक्स डिजीज़ और एक रानीखेत। कभी-कभी क्या है, कोई हैचरी सिर्फ मारेक्स डिजीज़ का ही वैक्सीन कराते हैं और रानीखेत के वैक्सीन आपको खुद फार्म में लगाना पड़ता है दो या तीन दिन के बाद। तो ये आप उनसे पूछ लीजिए, ये दोनों वैक्सीन करा के दे रहे हैं या एक ही दे रहे हैं। फिर इसके बाद रानीखेत डिजीज़ का जो वैक्सीन है दोबारा इसको आपको छः से आठ हफ्ते के दौरान आपको फिर रिपीट करने पड़ेंगे और फिर इसको आप चौदह से सोलह हफ्ते के दौरान। जो इन्फेक्शियस बरसाल डिजीज़ है उसके वैक्सीन चौदह दिन में दिया जाता है और एक बार फिर रिपीट आप अट्ठाईस दिन में कर सकते हैं। और जो फाउल पॉक्स के बारे में बताया था उनके वैक्सीन करीब करीब छः से आठ हफ्ते के दौरान आप दिलवा सकते हैं। तो ये इतने आप वैक्सीन करा लेंगे तो फिर आपको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और कभी-कभी क्या होता है, किसान भाई ये वैक्सीन को छोड़ देते हैं, हमारा यहाँ फार्म में कोई बीमारी नहीं है तो मैं क्यों वैक्सीन कराऊँ, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा एक और वैक्सीन आप करा सकते हैं, जैसे रानीखेत की वैक्सीन अंडे देना अंडे देना शुरू करने से पहले या जब अंडे भी दे रहे होंगे आप हर दो महीने में एक बार ये वैक्सीन करा सकते हैं। क्योंकि ये वैक्सीन आप नहीं कराते हैं और कहीं आपकी बीमारी आ गई तो जो अंडे का क्वालिटी है, जो अंडे का जो आपका सफ़ेद वाला है और पीला वाला, उसको काफ़ी नुकसान करता है।
जी,
तो उनके सफ़ेद और पीलापन में काफ़ी लिक्विडिटी आ जाता है, जो अंडे खाने लायक नहीं बचता है। तो ये इस तरीके से बीमारी से बचने के लिए आपको वैक्सीन कराना बहुत आवश्यक है।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, और यहाँ हम जो मुर्गे हैं उनकी आवाज़ें भी सुन सकते हैं। जानना चाहेंगे आपसे, जो हमारे किसान मुर्गी पालन की शुरुआत करना चाह रहे हैं और कर भी रहे हैं, उनको कैसे अपने उत्पाद का बेहतर दाम मिल सकता है?
देखिए, ये एक बिजनेस है, तो ये जितने आप इसमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और आपका प्रॉफिट दोनों चीज़ जुड़े हुए हैं। आप जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आप घटाएंगे तो आपका मुनाफा ज़रूर ज़्यादा होगा। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घटाने के लिए एक तरीका है, दाना आप खुद बनाएं। आप बाहर से दाना खरीदेंगे तो इसके दाने की कीमत ज़्यादा होगा, जिससे कि आपका प्रॉफिट कम होगा। क्योंकि ऐसे मैंने बताया था आपको, प्रतिदिन एक मुर्गी का दाने का खपत है करीब करीब सौ ग्राम, और ये दाना आप खुद बनाएंगे तो ये बीस रुपये में बन जाएंगे, आप बाहर से लेंगे पच्चीस रुपये में ये दाना मिलेंगे। तो ये एक तो तरीका है, आप इसको आप खुद का दाना खुद बनाइए। और दूसरा यह है इनका आपका सेल सेल ऑफ एग्स, ये बहुत आपका कोऑपरेटिव तरीके से आपको बेचना है। गर्मियों में क्या होता है, जब आपका खपत कम हो जाता है या डिमांड कम हो जाता है, तब आपका अंडे का कीमत भी घट जाता है। लेकिन जाड़ों में जब आपका अंडे का मांग ज़्यादा है तो उस टाइम आपका प्रोडक्शन भी आपको सही होना चाहिए। तो इस तरीके से आप आपका पोल्ट्री फार्म एस्टेब्लिश कर सकते हैं या उनका शेड्यूल बना सकते हैं, जिससे आप गर्मियों में कम अंडा उत्पादन हो या उस टाइम आपका सिर्फ स्टॉकिंग हो शुरू हो, और जाड़ों में जो आपका पीक प्रोडक्शन जाड़ों में आए, जिससे कि आपका अंडे प्रोडक्शन ज़्यादा हो। तो इस तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, जैसा आपने बताया। और अंडे की अगर बात की जाए तो अक्सर हम देखते हैं बाज़ार में दो रंग जो हैं अंडे के अब नज़र आने लगे, एक सफ़ेद अंडा होता है और एक लगभग भूरे रंग का अंडा नज़र आता है। क्या इन दोनों में कुछ गुणवत्ता में फ़र्क रहता है?
देखिए, इसमें आप इनके क्वालिटी पर जाए तो इस तरह से ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है। सफ़ेद अंडे और भूरे रंग के अंडे में कोई क्वालिटी में अंतर नहीं है। उनके जितने भी प्रोटीन की मात्रा होते हैं, इनमें भी उतनी प्रोटीन की मात्रा है, या वसा की मात्रा जितना उनमें है इसमें भी उनमें है। लेकिन ये क्या है, लोगों में एक भ्रांति है जो ये देसी के अंडे हैं तो ये अच्छे होंगे और ये सफ़ेद वाले जो ये फार्म के अंडे हैं ये इतने अच्छे नहीं हैं। इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। लेकिन हाँ, थोड़ा बहुत डिफरेंस होते हैं। जो गांव में जो मुर्गी इधर उधर से चूप के दाना चूप के खाती है तो उसमें कुछ कीड़े मकोड़े भी साथ में खा जाती है, तो कुछ तथ्य ऐसे हैं, हो सकता है, लेकिन उसके कोई अभी जानकारी रिसर्च के हिसाब से पता नहीं चला है, लेकिन ये पता करेंगे, हो सकता है कुछ इस तरीके से जानकारी हमें मिल जाए।
डॉक्टर साहब, ना सिर्फ अंडे उत्पादन से बल्कि हम देखते हैं जो प्रसंस्करण है यानी प्रोसेसिंग की अगर बात कही जाए, अब किसान उस ओर भी आगे बढ़ रहे हैं, तो यहाँ भी क्या कुछ संभावनाएं हैं अगर हम बात करते हैं प्रसंस्करण की?
देखिए, ये किसान भाई को भी सोचना है, क्योंकि जो गर्मियों में उनके डिमांड कम हो जाते हैं तो उन अंडे को वो प्रोसेस या प्रोसेसिंग के लिए भेज सकते हैं। अंडे से बहुत सारे के तरीके, एक तो अंडे का जो पीला रंग का जो है जर्दी है, उसके पाउडर भी बनते हैं, एक पाउडर बनते हैं, या सफ़ेद वाला उनके भी पाउडर बनते हैं, या कोई कोई जो आपके ब्रेड कंपनियां हैं या बिस्किट कंपनियां हैं, वो अंडे ले जाते हैं, लिक्विड अंडे उसको कहते हैं। तो आप एक अपने फार्म में जो अंडे टूट रहे हैं तो उनके सब निकाल के अंडे, टूटे हुए अंडे से वो जो पीलापन या सफ़ेद वाला वो निकाले और उनको आप प्रिजर्व कर ले।
बिल्कुल।
आपके पास माइनस एटी है तो उसमें प्रिजर्व करके आप रख सकते हैं और जब उनको कोई आएगा लेने के लिए आप उनको दे सकते हैं, जिससे कि जो आपका नुकसान है आप भरपाई कर सकते हैं, आपको फ़ायदा ज़्यादा होगा।
बिल्कुल, और शायद जिस तरीके से यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं अंडे के प्रसंस्करण की, शायद मांस उत्पादन जो करते हैं वहाँ भी प्रसंस्करण की यही संभावनाएं हैं।
है। जब आपका डिमांड कम हो जाता है या आपके प्रोडक्ट तैयार हैं, कोई लेने के लिए नहीं है, तो आप वहाँ उनको काट के उनके मीट को आप प्रिजर्व कर सकते
डॉक्टर साहब, अगर फ़िलहाल वक्त की अगर हम बात कर रहे हैं, क्योंकि गर्मियाँ जो हैं वो आनी शुरू हो जाएंगी, तो वहाँ पर हमारे जो मुर्गी पालक हैं, क्या उनको किन बातों का ख्याल रखना चाहिए जिससे उनको बेहतर मुनाफा मिल सके मुर्गी पालन से?
हैं। देखिए, जो गर्मियों में जो मुर्गी पालनों को जो सावधानियाँ बरतनी हैं तो ये है, देखिए देखिए उस दौरान उनके जो दाने का खपत बहुत कम हो जाता है गर्मियों में। ऐसे ही आपको भी देखे होंगे, गर्मियों में आपको मन नहीं लगता है खाने में, तो इस तरीके से मुर्गियों को भी खाने का खपत कम हो जाता है। तो उसको बढ़ाने के लिए आप सुबह जितने जल्दी हो सके चार बजे या पाँच बजे उनको दाना दिल खिलवा दीजिए। जो पूरे दिन का कोटा वो दो तीन घंटे में पूरा कर लें, चार से छः बजे तक, सात बजे तक। फिर उसके बाद आठ बजे के बाद आप उनको दाने मत दीजिए, लेकिन पानी ज़रूर दीजिए। इस दौरान उनके पानी का खपत करीब करीब पाँच गुना बढ़ जाता है। तो इसलिए स्वच्छ पानी, ताज़ा पानी और ठंडा पानी आप जितना पिला पाएंगे बढ़िया रहेगा। और आठ बजे से बारह एक दो बजे तक इनको दाने मत खिलाइए। इस दौरान उनको पूरे बिना दाने में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सुबह सुबह उनको दाने खिलाइए, अब आपका अंडे का प्रोडक्शन बढ़िया रहेगा। दूसरा एक चीज़ है, कभी-कभी खाने वाले सोडा भी पानी में मिला के पिलाते हैं, जिससे कि इनके अंडे का छिलका पतला नहीं होता है, उसी तरीके से रहता है जैसे जाड़ों में होते हैं।
डॉक्टर साहब, प्रसंस्करण की तो बात हुई, किस तरीके से मुनाफा कमाया जा सकता है, लेकिन हमारे जो किसान हैं उनको किस तरह की आर्थिक मदद मिल सकती है सरकार की तरफ से जब वो मुर्गी पालन कर रहे हैं? तो
कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स है और अलग-अलग प्रदेश में अलग-अलग स्कीम्स उपलब्ध है, किसान भाई उनके लाभ उठा सकते हैं। जो दस हज़ार या बीस हज़ार से ज़्यादा मुर्गी पालन करते हैं तो उनके लिए अलग अलग स्कीम है, कुछ रिबेट भी है उपलब्ध है। ख़ासतौर पर उत्तर प्रदेश सरकार ने भी ये शुरू किए हैं। दूसरा है कुछ बैंक है जो लोन वगैरह देते हैं, जैसे इसमें नाबार्ड है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, तो बहुत सारे इस तरीके से हैं जो किसान भाई ये जानकारी ले सकते हैं और उसका लाभ उठा।
जी बिल्कुल, यानी आर्थिक मदद जो है उसका भी प्रावधान है इसमें। और ख़ासतौर से हमारे वो छोटे किसान जिनके पास शायद खेती के लिए इतना कुछ नहीं, लेकिन वो अगर मुर्गी पालन करना चाह रहे हैं तो कैसे इसको वो एक लघु उद्योग के रूप में विकसित कर सकते हैं?
देखिए, मैं ये कहूँगा शुरू में छोटे से आप शुरू करिए, एक दो हज़ार मुर्गी पालिए, फिर इसके बाद आपके जो भी आ, उनका प्रबंध है, किस तरीके से उनको पालना है, किस तरीके से मार्केटिंग करानी है, तो ये चीज़ जब आपको समझ में आ जाए फिर इसके बाद धीरे धीरे आप आ, बड़े पैमाने में पाल सकते हैं। कॉस्ट ऑफ एस्टिमेट हम लोगों ने बनाया है, इसके हिसाब से एक अंडे पे करीब करीब आपके पचास पैसे से एक रुपये का फ़ायदा मिलता है और एक हज़ार मुर्गी एक किसान पालता है और उसमें करीब करीब साढ़े आठ सौ से नौ सौ अंडे प्रतिदिन मिलेंगे, तो ये मान के चलिए सात सौ से आठ सौ रुपया प्रति दिन का उनका मुनाफा होगा और एक महीने में करीब करीब आप मान के चलिए बीस हज़ार। तो ये जो अनएम्प्लॉयड यूथ है इनके लिए अच्छा है व्यवसाय है। ये करीब करीब आपको बीस हज़ार के एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगा, बीस हज़ार रुपया प्रति महीने। और आप जब बड़े पैमाने में पालेंगे दस हज़ार, तो ये करीब करीब आप मान के चलिए डेढ़ लाख से दो लाख का फ़ायदा होगा किसान।
डॉक्टर साहब, जानना चाहेंगे आपसे, अगर आने वाले समय की अगर बात की जाए, किस तरह की संभावना क्षेत्र में नज़र आती हैं, और क्योंकि अंडा उत्पादन में अभी हम तीसरे पायदान पर हैं विश्व में, तो कब तक हम उम्मीद करें कि हम जो पहले या दूसरे पायदान पर काबिज हो सकेंगे?
देखिए, जो पहला स्थान में चाइना है उसको तो बीट करना असंभव है, ये मैं कह सकता हूँ, लेकिन ये कोई चीज़ असंभव नहीं रहता है। आप चाहे तो आपका प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं और ये ज़रूरत भी है, हमें तीन गुना प्रोडक्शन करने की आवश्यकता है। जो आईसीएमआर का रिकमेंडेशन को हम माने तो फिर इनके प्रोडक्शन तीन गुने की आवश्यकता है। तो इसके लिए हमें चारों तरफ से योजनाएं बनानी पड़ेंगे। पहले एक तो है आपको जो चूजे, अच्छे किस्म के चूजे की उपलब्धता वो बढ़ानी पड़ेंगे। उसके लिए आपको ब्रीडिंग फार्म खोलने पड़ेंगे और ब्रीडिंग फार्म के साथ साथ हैचरियाँ, बहुत सारे हैचरियाँ आपको खोलने पड़ेंगे जिससे कि आपको अंडे अंडे से चूज़ों को निकाल सकें। तो इस तरीके से फिर इसके बाद आता है दाने के, क्योंकि दाने का खपत बढ़ जाएगा तो दाने का प्रोडक्शन भी आपको उस हिसाब से होनी चाहिए, आपके मक्के की प्रोडक्शन बढ़नी चाहिए, आपके सोयाबीन की मात्रा बढ़नी चाहिए और इससे जो भी जुड़े हुए चीज़ें हैं दाने के साथ उन, वो उनके उत्पादन भी बढ़ाना चाहिए। तीसरा जो चीज़ है आपके मार्केटिंग, जो ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। आपके मार्केटिंग चैनल कोऑपरेटिव सिस्टम आप डेवलप करना पड़ेगा जिसके अच्छे से आपका उत्पाद आप बेच सकें।
और गांव के जो छोटे छोटे गांव तक ये आपका फैल सके, उसके भी प्रबंध आपको करने पड़े।
जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, जैसा आपने कहा कि ज़रूरत ये कि जो हमारे छोटे छोटे गांव हैं वहाँ तक भी ये जानकारी पहुँचे और मुर्गी पालन का जो क्षेत्र है वो और आगे बढ़ सके, उसका विस्तार हो सके। आज आपने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों को दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो जाना आपने किस तरीके से आप मुर्गी पालन की एक सफल शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण ये कि ना सिर्फ आपको जो उन्नत प्रजाति हैं उनका ख्याल रखना होगा, इसके साथ साथ तमाम सावधानी आपको बरतनी होगी और प्रशिक्षण भी लेना होगा। उसके बाद ही आप कम लागत में ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं मुर्गी पालन से। फिलहाल के लिए आज कार्यक्रम में इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे नए विषय के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।